शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। आखिरकार राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के विधायक प्रकाश गजभिये द्वारा दूसरे देश में पढ़ रहे छात्रों को अपने देश में वापस लाने का एक प्रयास सफल हुआ। गजभिये द्वारा रशिया के मॉस्को में एमबीबीएस की पढ़ाई कर रहे विदर्भ के 145 छात्रों को सफलतापूर्वक nagpur लाया गया, जबकि अन्य छात्र 23 जून को nagpur पहुंचेंगे। इस सफल प्रयास में समर्थन के लिए गजभिये ने राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय नेता सुप्रिया सुले, मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और गृह मंत्री अनिल देशमुख को धन्यवाद दिए।
गौरतलब है, corona महामारी ने सारी दुनिया को अपने घेरे में ले लिया है। दुनिया भर में इसका आंकड़ा 80 लाख से भी ज्यादा पहुंच चुका है। रशिया में corona संक्रमितों की संख्या तीन लाख पचास हजार से अधिक हो गई है, जिस वजह से रशिया के मॉस्को में फंसे विदर्भ के 200 छात्रों को वापस लाने के प्रयास जारी है। यह सभी छात्र एमबीबीएस की शिक्षा के लिए मॉस्को में थे। जब से इस महामारी ने जड़ जमाया है, तब से इन छात्रों के परिवारों में डर का माहौल पैदा हो गया है। इस बीच कई छात्रों के माता-पिता राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के विधायक प्रकाश गजभिये से मिले और उन्हें स्थिति के बारे में बताया। इस संबंध में प्रकाश गजभिये ने राष्ट्रीय नेता सांसद सुप्रिया ताई सुले, मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, गृह मंत्री अनिल देशमुख और nagpur के जिला अधिकारी रविंद्र ठाकरे से मुलाकात की और तुरंत भारतीय और रशिया दूतावासों से संपर्क किया और उन्हें भारत लाने की अनुमति मिली। इस संबंध में इन्हें कुछ हद तक सफलता हासिल हुई है। आज nagpur में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर 145 छात्र पहुंचे हैं। अन्य छात्र 23 जून तक लाए जाएंगे। प्रकाश गजभिये ने सभी छात्रों का स्वागत किया और सभी अभिभावकों ने प्रसन्नता व्यक्त की और विधायक प्रकाश गजभिये को धन्यवाद दिया। डिप्टी कलेक्टर श्री शेखर घाड़गे और डिप्टी डायरेक्टर ऑफ हेल्थ के डॉक्टर सुधार वाट ने सभी छात्रों के स्वास्थ्य की जांच की। छात्रों को एहतियातन होटल सेंटर पॉइंट और होटल प्राइड में क्वारंटाइन किया जाएगा। इस मौके पर प्रकाश गजभिये के साथ मनोज नागपुरकर, कार्तिक सातपुते, संकेत नागपुरकर, गणेश पवाड़े, पंकज बांद्रे, विजय गजभिये भी मौजूद थे।